नमस्कार आप देखरे सीनी उस भारत में हूँ आपके साथ प्रियाश्य वास्तब जारकन में चुनाव जीतने के बाद हेमन सोरिन का श्रपत ग्रहन और सियासी गल्यारों में मच गया बवाल जी हाँ एक तरफ हेमन सोरिन का अकेली श्रपत लेना चर्चाओ में हैं वहीं क्याबिनेट विस्तार बाद में किया जाएगा लेकिन क्याबिनेट का विस्तार बाद में करना कॉंग्रिस के लिए खत्रे की घंटी से कम नहीं है सवाल है ये कि हेमन सोरे ने अकेली शपत लेना क्यों चुना और क्या इसका कॉंग्रिस पर बुरा असर पढ़ने वाला है दरसल जारकर में इडिया गटबंदन के तहत चार दलों की सरकार बन रही है लेकिन हर दल अपनी हिस्तेदारी चाहता है इस काबिनेट में 12 पद है जुसमें से जेमेम साथ पचाती, कॉंग्रिस चार्ज अपकी माले और आरजेडी भी अपने अपनी हिस्तेदारी की मांग कर रही है इस पेच को सुझाना हेमंद के लिए असान नहीं है और यही वज़ा है कि कैबिनेट विस्तार में देरी हो रही है वहीं अकेली शपत लेने के तीन बड़े कारण भी बताये जा रहे हैं वो क्या है चलिए बता देते हैं पहला है हेमंद का खुद का चेहरा बनना इस बार जोहारकर में चुनाव पूरी तरीके से हेमंद सोरेन के इर्दिगेर्द हुआ उन्होंने अकेले दोस्तों से ज़्यादा रैलियों में हिस्सा लिया जबकि कॉंग्रस और आर्ज्यडी के नेता मैदान से ज़्यादा तर बाहर दिखे जब-जब सरकार बनाने की बारी आई तो हेमंद ने अपनी ताकत दिखाने के लिए अकेले शपत लेने का फैसला किया दूसरा है अब कॉंग्रस पर निर्भरता नहीं है यानि की 2019 में हेमंद को सरकार बनाने के लिए कॉंग्रस का समर्थन चाहिए था लेकिन अब इस्थिती बदल चुकी है इस बार जेमंद के पास 34 सीटे हैं और उसे माले और आर्ज्यडी का भी समर्थन है अब हेमंद सोरिन को कॉंग्रस को ज्यादा एहमियत नहीं देना पड़ रहा है और वो अपनी शर्तों पर सरकार चला सकते हैं तीसरी वज़ा की बात करें तो वो है पोजीशन पर खीचता बैसल कॉंग्रस ने डिप्टी सियम का पद मांगा था लेकिन हेमंद नहीं सिसीरे से नकार दिया कॉंग्रस ने किसी विधाय का मंत्री बनाना भी ज्यम्म के लिए आसान नहीं होगा क्योंकि इससे कॉंग्रस को नमबर दो की पोजीशन मिल सकती है हेमंद इसे लेकर बहुत सतर्क है और चाहते हैं कि सत्ता की असल ताकत ज्यम्म के हाथ में ही रहे फिलाल जॉरकर में कॉंग्रस की हालत फिलाल जम्मु कश्मीर जैसी लग रहे है कि सरकार तो सहयोग से बन गई भर में हिस्सेदारी मिलनी मुश्किल है हेमंद सोरिन के अकेली शपत लेने से साफ है कि अब ज्यम्म कॉंग्रस से ज прав Gotta Whoo हु गई है कॉंग्रिस के लिए इस्थिती चुनावती पूर्ण है क्योंकि आब उसे अपनी हिस्सदारी पर समझोता करना पड़ सकता है कुल मिलाकर देखा जाए तो हेमन सोरेन का अकेले शपत लेना ना केबल उनकी सियासी कॉंग्रिस की मुश्किले बढ़ने वाली है क्योंकि आब उसे अपनी हिस्सदारी को लेकर समझोते की रहा पर चलना पड़ेगा हिमन सोरे ने इस साफ कर दिया है कि आब उनका रुख कॉंग्रिस के लिए पहले जैसा नहीं रहेगा इस रणनीती से जहार केंटी राजनीती में नए समी करर बन सकते हैं जो कॉंग्रिस के लिए टेंशन का कारण बनेगा फिलारिस कास रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की बाकियों और खबरों के लिए आब बने रही है सीनियोस भारत के साथ